गुड मॉर्निंग एवरीवन और आशा करती हूँ कि आप लोग बहुत ही अच्छे होंगे, मैं भी अच्छी हूँ। आज का जो ब्लॉग है वो मॉर्निंग टू इवनिंग का है और यहाँ पे मैं नाश्ता वगैरह कर ली हूँ, सवर वगैरह मेरा हो गया है और यहाँ पे चादर को मैं थोड़ा बिछा रही हूँ और कुशन वगैरह जो भी हैं अरेंज कर रही हूँ क्योंकि होली भी है होली है कल और हम लोग के यहाँ होली जो है ये उन्नीस तारीख को मनाई जाएगी क्योंकि योगी जी बोले हैं उन्नीस तारीख को यहाँ पूर्वांचल में जो है होली मनाई जाएगी। तो और सत्रह को बारह बजे के बाद जलेगा, इसलिए उन्नीस को होली का होली मनाई जाएगी। तो ये वीडियो ये अट्ठारह को ही जाएगा और आप लोगों को होली की बहुत बहुत बधाई हो। होली में एक प्रण लेना चाहिए कि हम जो भी हमारे अंदर किसी के प्रति मनमुटाव या कोई भी वो है तो होली में भूल के एक दूसरे को गले लगाना चाहिए, तभी हमारी जो होली है वो असली मायने में होती है। और नहीं तो कुछ लोगों के लिए होली तो बस बनाया खाया और जो है हो गया, तो ऐसा नहीं। और कुछ ऐसा मनाना चाहिए होली वगैरह कि अपने जो भी थोड़े गिले शिकवे हैं उसको कम करके और गले से मिल के होली मनाना चाहिए। और यहाँ पे रूम को मैं रूम मैंने अरेंज कर दिया है सारा जो भी है। और आज शाम को मैं थोड़ा कुछ पकवान भी बनाऊंगी क्योंकि होली के दिन हम लोग के यहाँ कुछ भी पकवान नहीं बनेगा। और अभी लास्ट ईयर गांव में जो होते हैं ख़ानदान, तो वहीं के एक लोग एक्सपायर किए थे, तो इस वजह से उस दिन कुछ बनेगा नहीं, पूजा वगैरह भी नहीं चढ़ेगा। तो इसी वजह से मैं आज ये सत्रह को ही शाम को मैं बना लूँगी। और उसके बाद जो है माने उस दिन जो है वो तला भुना जो काम है वो नहीं होता है, पूजा वगैरह भी नहीं चढ़ता है। तो वहाँ पे साड़ियाँ जो है मेरी पॉलिश करा के आ गई हैं, मैंने दी थी पॉलिश करने के लिए। और इसको मैंने घर ही पे धुला था और क्योंकि जो कॉटन की साड़ी होती है उसको मैं घर ही पे धुल के फिर पॉलिश के लिए दे देती हूँ, तो वो सही से अच्छे से टाइट भी हो जाती है और शाइनिंग शाइन भी करने लगती है। मेरी यही कोशिश रहती है कि मैं अपने ब्लॉग में और अपने वीडियो में कुछ इन्फॉर्मेशन देने की कोशिश करती हूँ, कुछ ऑर्गेनाइजेशन का भी बताती बताती हूँ, तो उससे आपको कुछ आइडिया मिले। अगर नहीं मिले तब भी वीडियो को एंजॉय करिए, क्योंकि आप मेरे वीडियो पे समय देते हैं। और तो I hope आप लोग को अच्छे से इंजॉय करते होंगे। तो यहाँ पे सारा जो है मेरा रूम कंप्लीट हो गया है। अब मुझे जो है हॉल का, अब मुझे थोड़ा सा अरेंज करना है। उसके बाद फिर ये हॉल में मैं आ गई और इस पर भी मैंने चादर वगैरह मैंने मॉर्निंग में ही शावर लेने से पहले ही इसको अरेंज कर दिया था। तो बस बैठे यहीं पे हम लोग की आ, होती है चाय चाय वगैरह। तो अभी हम लोगों ने पिया है, इवनिंग का ये टाइम है, तो उसको यहाँ पे मैं अरेंज कर रही हूँ। और फिर सोची कि मैं इसको अच्छे से लगा देती हूँ। तो ये मैं सेट इसका जो है बिछाई हूँ, मसलन और ये दो कुशन और साइड में जो है ये तकिए और दो कुशन मैंने फ्रंट में रखा है। कलर जो है इसका बहुत अच्छा है कुशन का कुशन का। और तो इस तरह से दीवान को जो है सजा के ही मैं रखती हूँ ताकि जो है यहाँ पे बैठने पे और थोड़ा सा देखने में भी अच्छा लगता है। और हॉल वगैरह को और रूम वगैरह को भी थोड़ा सा अगर ऑर्गेनाइज करके और मेंटेन करके रखे तो देखने में भी अच्छा लगता है। और इससे जो है हमारा जो माइंड है वो फ्रेश रहता है और दिमाग में जो है वो निगेटिविटी नहीं आती है। तो कोई भी चीज़ अगर हमें आ, या किसी को भी अगर सही नहीं रहता है, कोई भी चीज़ हमारा रूम हो गया या ड्राइंग रूम हो गया या कुछ भी एवरीथिंग घर का, तो थोड़ा सा जो है माइंड में निगेटिविटी आती है कि अरे इस तरह से है। तो अगर चीज़ें सही रहती हैं तो वही पॉजिटिव होता है और हमें फिर अपने लक्ष्य को हम प्राप्त करते हैं। और कुछ कपड़े हैं जो यहाँ पे मैंने लगाया है, बीस मिनट में भी हो जाएंगे, वॉश हो गए हैं और ये रिंस हो रहे हैं अभी। और इस तरह से ये अभी इवनिंग हो गया है, देख सकते हैं आप, शाम हो गई है बाहर का।
और दिया वगैरह मैंने जला दिया है। अब मुझे आज बनाने हैं कुछ गुजिया और नमकीन। तो यहाँ पे देखिए मैंने बना दिए हैं। तो पकवान <laughs> मेरे रेडी हो गए हैं। आइए आप लोग भी खा लीजिए। और गुजिया वही सिंपल मैंने बनाया है, जैसे आप लोग बनाते हैं। मैं खोआ का ही बनाई हूँ। खोआ मैंने घर पे ही जलाया एक लीटर दूध का, उसमें काजू किशमिश और बादाम को थोड़ा सा ग्राइंड करके और खोए में मिक्स किया है चीनी डाल के। और उसके बाद वही मैं मोयन करके और फिर इसमें बेल के तला है। कुछ ख़ास नहीं, जैसा आप बनाते हैं मैंने वैसे ही इसको अभी बनाया है। इसी वजह से मैंने नहीं शेयर किया है। शॉर्ट वीडियो मैंने डाला है अभी थोड़ी देर पहले ही और इवनिंग को मैं बनाने के बाद एडिट कर रही हूँ वीडियो। तो तो सबको आता है गुजिया बनाना, इस वजह से मैं, मेरा कोई ख़ास स्पेशल गुजिया नहीं है तो बस इसलिए नहीं शेयर किया। हाँ मैंने क्या बनाया ये ज़रूर मैंने शेयर किया आप लोगों के लिए। और ये जो मैंने चूड़ा का नमकीन बनाया है तो इसको सारी चीज़ें जो है मैंने फ्राई करके निकाल ली हैं। जैसे जो मूंगफली हो गए, फ्राई करके निकाला है, मखाने हो गए और ये गड़ी के पतले पतले स्लाइसेस हैं, उसको मैंने फ्राई करके निकाले हैं और चूड़ा जो पोहा होता है, उसको मैंने यहाँ पे फ्राई करके उसको निकाला है और सारी चीज़ें मैंने मिक्स कर दी हैं। और इसमें मैं जो है ये काला नमक और ये जो लाल मिर्च होता है तो उसको मैंने तेल में ही उसको फ्राई करके और नमक के साथ इसको कूटा है। और इससे इसका स्वाद काफ़ी अमेजिंग होता है, आप ज़रूर इस चीज़ को ट्राई करिए। और इसी को यहाँ पे मैं मिक्स करूँगी। काली मिर्च वगैरह मैं नहीं इसमें डालती हूँ और बहुत अच्छा लगता है। तो यहाँ पे देखिए काला नमक और वो लाल मिर्च जो है मैंने उसको फ्राई करके नमक के साथ कूटा है और यहाँ पे मैं इसको इसमें डाल के मिक्स करूँगी। बहुत ही यमी लगता है। आप इस ट्रिक को ज़रूर अपनाइए अपने जब भी कोई नमकीन वगैरह बनाइए। हाँ आप इसमें चाहें तो करी पत्ता वगैरह डाल सकते हैं। मैं नहीं डाली, मैं मैं नहीं डाल पाई क्योंकि छत पे थे करी पत्ता और रात हो गई थी तो इस वजह से मैं नहीं ला पाई। तो देखती हूँ बाद में मैं फ्राई करके जो है डालने की कोशिश करूँगी। उसे कलर वगैरह भी थोड़ा और काफ़ी अच्छा हो जाता है। बट इस तरह भी काफ़ी अच्छे लगते हैं और आप चाहें तो इसे जितना दिन भी चाहें इसको रख सकते हैं, ये ख़राब नहीं होते क्योंकि सारी चीज़ें फ्राइड हैं और जो चाय वगैरह के साथ काफ़ी अच्छा लगता है। आप चाहें इसमें तो काजू वगैरह भी डाल सकते हैं, अगर इसमें चाहें तो फ्राई करके हल्का सा इसमें वो भी काजू डाल सकते हैं और जो फ्रोज़न मटर होता है उसको भी फ्राई करके डाल सकते हैं। अपना अपना डालने का तरीका है। तो मैं सिंपल वे में ही इस तरह से बनाई और मुझे आज ही बनाने थे क्योंकि मैं कल नहीं बना पाती। और इस तरह से देखिए हाथ से दबाने से अच्छी तरह से ये टूट रहे हैं। तो कितना खस्ता हुआ है ये।
तो आशा करती हूँ कि वीडियो आप लोग को काफ़ी पसंद आया होगा और इसे अपने फैमिली और फ्रेंड के साथ ज़रूर शेयर करिए। तो चलिए फ्रेंड, मैं इस वीडियो का एंड करती हूँ और आशा करती हूँ कि ये वीडियो आप लोग को काफ़ी इंजॉय लगा होगा। तो और एक बार फिर आप लोगों को होली की बहुत बहुत बधाई और thank you for watching. Lots of love all of you. Bye.